Hey Guys SAHIL here और dosto aj के हम बात करने वाले हैं आपकी स्किन टाइप के ऊपर और मैं आपको बताने वाला हूँ आज कि आपकी स्किन टाइप आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं सिर्फ आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि मतलब काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई बैकग्राउंड चेंज क्यों हो गया, पुराना वाला बैकग्राउंड क्यों आ गया। तो यार जो बैकग्राउंड है उसके लिए मतलब काफ़ी ज़्यादा ना दिक्कत झेलनी पड़ती है। मतलब उसके लिए मैंने ऊपर सेटअप बनाया और जब ऊपर जाके रिकॉर्ड करो तो यार इतनी ज़्यादा गर्मी होती है ना, फिर पसीने आने लगते हैं, फिर कुछ बातें बोली भी नहीं जाती। और यहाँ पर एसी लगा है तो मतलब मैं एसी छोड़ के ऊपर भाग रहा था, तो काफ़ी ज़्यादा बुरी बात है ये। तो अभी नया स्टूडियो सेटअप हो रहा है और जैसे वो सेटअप होता है तो फिर उसके बाद हम फिर से जो नया बैकग्राउंड है उस पर हम वीडियो शूट करेंगे। तो तब तक के लिए अभी यही बैकग्राउंड रहेगा। तो हम आते हैं अब टॉपिक पर। तो आज की हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी स्किन टाइप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो। काफ़ी सारे मेरे पास ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आप तो आराम से बोल देते हो कि अगर आपकी ऑयली स्किन टाइप है तो आप ये लगा लो वो लगा लो, तो हमको कैसे पता चलेगा कि हमारी जो स्किन टाइप है वो ऑयली है। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका भाई यहाँ पर खड़ा है और आज सब कुछ आपको बताने वाला है कि कैसे आप अपनी स्किन टाइप को फाइंड आउट कर सकते हो। तो वीडियो स्टार्ट से पहले सिर्फ आपको एक छोटी बात बता दूँ कि अगर आपने अभी तक इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल का आइकन है उस पर टैप करो और Instagram पे नहीं हो तो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो मेरी कई सारी फोटोज है, जाके आप उसको लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो और विनोद वाला कमेंट मत करना, तो काफ़ी सारे आते हैं यार। तो बिना किसी तरीके हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि काफ़ी सारे बंदे होते हैं ना कि वो मार्केट जाते हैं, कोई भी प्रोडक्ट खरीद के लाते हैं और वो अपनी स्किन पर यूज़ करने लग जाते हैं और फिर बाद में वही लोग कमेंट आगे नीचे करते हैं कि भाई हमारी स्किन पर रेडनेस हो गई, इचीनेस हो गई और मतलब स्किन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई, आपने बताया था और हमने यूज़ कर लिया और काफ़ी ज़्यादा बेकार सा हो गया, मतलब चेहरा काफ़ी ज़्यादा डार्क सा भी हो गया। तो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करते हो अपने फेस पे तो मेक श्योर कि आपको पता हो कि आपकी जो स्किन टाइप है वो कौन सी है। अगर आपको अपनी स्किन टाइप नहीं पता होगा और आप अपनी स्किन टाइप के हिसाब से अपने जो प्रोडक्ट्स है वो यूज़ नहीं करोगे तो फिर इससे आपकी जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा खराब हो सकती है, उस पर रेडनेस आ सकती है, कोई भी साइड इफेक्ट हो सकता है। तो सबसे पहले आपको अपनी स्किन टाइप जानना है, फिर उसके बाद अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग आपको जो फेस वॉश है या फिर जो भी मॉइस्चराइजर है, जो भी प्रोडक्ट होता है, जो भी आप अपनी स्किन पर लगाते हो वो आपको लगाना है। तो बेसिकली हमारी जो स्किन टाइप होती है वो होती है पांच टाइप की, ऑयली, ड्राई, कॉम्बिनेशन, सेंसिटिव और नॉर्मल। और ये पांच टाइप की स्किन टाइप होती है और ये हर बंदों में पाई जाती है, मतलब किसी की ऑयली होती है, किसी की ड्राई होती है। तो फर्स्ट जो हमारे पास आती है वो होती है ऑयली स्किन। अब यहाँ पर बात है कि अब इसको कैसे पहचानते हैं। तो ऑयली स्किन पे क्या होता है कि जब भी आपकी ऑयली स्किन होगी तो आप नोटिस करना कि आपके पूरे फेस पे मतलब जो ऑयल है वो आएगा। जैसे अगर आपको पता करना है कि आपकी जो स्किन है वो ऑयली है या नहीं, तो आपको क्या करना है कि आपको फेस वॉश से अपना जो फेस है वो धो के आना है और फिर कम से कम आपको एक घंटे में देखना है अगर आपके फेस पे मतलब चिक पे और यहाँ पर नोज एरिया पे, हेड पे अगर ऑयल आ रहा है तो इसका मतलब आपकी जो स्किन है वो ऑयली है। अगर पूरे फेस पर ऑयल आ रहा है तो इसका मतलब आपकी जो स्किन है वो ऑयली है। और मतलब मेरी जो स्किन है वो ऑयली है, लेकिन मैं इसको प्रॉपर मेंटेन करता हूँ। और ऑयली स्किन वाले जितने बंदे होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि जो पिंपल्स की प्रॉब्लम होती है वो भी ऑयली स्किन पर होती है और जितनी भी एक्नी डार्क स्पॉट की जो प्रॉब्लम होती है वो सब ऑयली स्किन पे ही होती है, क्योंकि हमारे जो लार्ज ओपन पोर्स होते हैं उससे हमारा जो ऑयल है वो बाहर निकलता है और जैसे वो निकलता है तो फिर हमारी जो स्किन पर काफ़ी ऑयल आने लगता है। और जब स्किन पर ऑयल लगेगा या फिर जब ऑयली फूड आप बहुत ज़्यादा खाओगे तो इससे आपकी जो स्किन पर काफ़ी ज़्यादा पिंपल्स हो सकते हैं और बहुत सारी दिक्कत होती है, जो दाने होते हैं वो हो सकते हैं। सेकंड हमारे पास है वो है ड्राई स्किन। ड्राई स्किन में क्या होता है कि आपकी जो स्किन होती है पूरी ड्राई होती है और भी उस पर बिल्कुल भी ऑयल नहीं होता और वहाँ पर मतलब एक लेयर सी बन गई होती है जो मतलब उखड़ जाती है। और ऐसा ठंड के मौसम में बेसिकली काफ़ी ज़्यादा होता है और गर्मियों में भी काफ़ी सारे लोगों के होता है, उनकी जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाती है और उस पर से मतलब जो लेयर होती है ऊपर की वो उतरने लग जाती है, जो वाइट वाइट होती है, आपने कई बार नोटिस किया होगा। अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई है, उस पर बिल्कुल भी ऑयल नहीं आता और जो लेयर सी बनती है और ऐसे मतलब स्क्रैच मारने पर निशान सा बन जाता है, तो फिर आप समझ जाओ कि आपकी जो स्किन है वो ड्राई है। और इसका जो रीज़न होता है वो होता है आपके जेनेटिक्स और ठंडा मौसम, हार्मोनल इम्बैलेंस, खराब खाना और यूजिंग रॉन्ग प्रोडक्ट्स। तो ये सब जो चीज़ें अगर आप करते हो तो इससे आपकी जो स्किन है वो और भी काफ़ी ज़्यादा ड्राई होगी और काफ़ी ज़्यादा ख़राब होगी। और अगर आप बहुत ज़्यादा फ्रेगरेंस और कलर वाले प्रोडक्ट यूज़ करते हो तो आप बिल्कुल भी मत करो। इससे क्या होता है कि आपकी जो फेस में जो नेचुरल ऑयल रहता है उसको भी ये निकाल देता है और फिर इससे आपकी जो स्किन है वो और भी काफ़ी ज़्यादा ड्राई होती चली जाती है। आप अपने फेस को हाइड्रेट रखो, अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखो, जिससे आपकी जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा सही होगी। और काफ़ी सारे लोग होते हैं ना बार बार अपने चेहरे को वॉश करते हैं, तो वो भी आपको नहीं करना अगर आपकी जो स्किन है वो ड्राई है तो। थर्ड हमारे पास जो है वो है कॉम्बिनेशन। और यार कॉम्बिनेशन और ऑयली जो होता है ना मतलब लगभग सेम ही होती है, लेकिन कॉम्बिनेशन स्किन टाइप में डिफरेंस क्या होता है कि आपकी जो टी जोन पे सिर्फ ऑयल आता है और बाकी ड्राई रहती है। जैसे टी जोन मतलब है कि यहाँ पर जो आपका हेड होता है वो और मतलब ऐसे होता है, और फिर आपका जो नोज का एरिया होता है वो ऐसे, तो ऐसे जो टी जोन होता है और सिर्फ इस टी जोन पे आपके जो ऑयल है वो आता है और बाकी जो आपकी चीक होती है और बाकी जो चीज़ें होती है वो पूरी ड्राई होती है। और आपको अपनी कॉम्बिनेशन स्किन टाइप के हिसाब से जो भी प्रोडक्ट है वो लेने होंगे। और मैं आपको बता दूं कि विंटर में आपको कोई भी क्रीम बेस्ड जो मॉइस्चराइजर होता है वो यूज़ करना है, ताकि इससे आपकी जो स्किन है वो हाइड्रेट रहे। और समर में आपको जेल फ्री जो मॉइस्चराइजर होता है वो यूज़ करना है। फोर्थ है सेंसिटिव स्किन। अब यार सेंसिटिव स्किन वालों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। अब इसमें क्या होता है कि काफ़ी सारे आपको दिक्कत आ सकती है। जैसे अगर आप मार्केट से कोई भी प्रोडक्ट खरीद के लाते हो और कोई भी ऐसे प्रोडक्ट लगाते हो तो इससे आपकी स्किन पर काफ़ी ज़्यादा रेडनेस, इचिंग होने लग जाती है, काफ़ी ज़्यादा खुजली होने लग जाती है और आपका जो फेस है वो काफ़ी ज़्यादा रेड सा पड़ जाता है। और यहाँ तक कि जो नेचुरल होम रेमेडी होती है वो भी इस पर सूट नहीं करती। अगर आप उसको भी यूज़ करते हो तो फिर इससे आपकी जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा रेड सी हो जाती है और उस पर इचिंग भी हो सकती है। तो अगर आप कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो, अगर आपको लगता है कि आपकी स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा रेड हो चुकी है या फिर उस पर जलन टाइप की हो रही है, तो फिर आप समझ जाओ कि आपकी जो स्किन टाइप है वो सेंसिटिव है और आपको कोई भी ऐसे प्रोडक्ट यूज़ नहीं करने अपनी सेंसिटिव स्किन पे। और अगर आपकी जो स्किन है वो सेंसिटिव है तो आपको कोई भी प्रोडक्ट बार बार चेंज नहीं करना, आपको स्पेसिफिक प्रोडक्ट सेलेक्ट करो और फिर उसको आपको हमेशा यूज़ करना है। और अगर आप कोई भी क्रीम लेके आते हो फेस पे लगाने के लिए तो उसको आपको क्या करना है कि अगर आप डायरेक्टली अप्लाई करते हो तो फिर इससे आपका जो फेस है वो खराब हो सकता है। तो आपको क्या करना है, तो आपके कान के जो पीछे वाला जो एरिया होता है वहाँ पर आपको थोड़ी सी क्रीम लगानी है एक से दो दिन तक और ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन दिन तक। और जब आप यहाँ पर लगाते हो और अगर आपको लगता है कि आपको जो इस एरिया है काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहा है, मतलब रेडनेस हो रही है, इचिंग हो रही है, तो फिर वो वाली जो क्रीम है वो जो कुछ भी है उसको आपको फेस पे नहीं लगाना, नहीं तो आपकी जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो सकती है। साइड इफेक्ट हो सकता है, एलर्जी और रेडनेस भी आ सकती है। और इसको कंट्रोल करने के लिए छः से सात घंटे की जो नींद है वो आपको लेनी काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। प्रॉपर स्लीप लो आप और अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखो। आठ से दस गिलास जो वाटर होता है वो आपको डेली पीना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। और तेल मसाले और जो शुगर होते हैं इन सबसे आपको बहुत ज़्यादा दूर रहना है। और प्लस आपको फिजिकल एक्टिविटीज़ और एक्सरसाइज भी करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। और फ्रूट और ग्रीन वेजिटेबल होता है वो भी आपको लेना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है अपनी सेंसिटिव स्किन के लिए। फिर तो हमारे पास है वो है नॉर्मल स्किन। और यार सबसे अच्छी जो स्किन होती है वो यही होती है, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी कोई भी डार्क स्पॉट, कोई भी दाग धब्बे, पिंपल्स एक्नी बिल्कुल भी नहीं होते, पूरी क्लीन और साफ होती है। अगर आपकी जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा क्लीन है, साफ है, और वो जो आपकी स्किन है ना ज़्यादा ड्राई है ना ज़्यादा ऑयली है, तो फिर आप समझ जाओ कि आपकी जो स्किन टाइप है वो नॉर्मल है। और नॉर्मल स्किन टाइप पे कोई भी अगर आप नॉर्मल प्रोडक्ट यूज़ करते हो तो वही काफ़ी है और आपको कोई बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ करने की जरूरत नहीं है। तो आई होप कि आपको पता चल गया होगा कि आपको स्किन टाइप कैसे फाइंड करना है और ऐसे आप कर सकते हो। और अगर अभी भी कोई भी दिक्कत है, कंफ्यूजन है, तो आप नीचे कमेंट करो, क्योंकि वो सेक्शन आप ही के लिए है। कमेंट करके कोई क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं आपकी रिप्लाई जरूर दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी या फिर नॉलेज अच्छी लग रही है तो अभी इस चैनल सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन है उस पर टैप करो। और Instagram पे नहीं गए तो वहाँ पर आप जाके देख सकते हो अपने भाई को, वहाँ पर कई सारी फोटो है, तो वहाँ पर जाओ, जाके फॉलो कर लो। और बस हम मिलेंगे ऐसी किसी दूसरी एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।